नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Rk trend India में। और दोस्तों आप कैसे हैं? उम्मीद करता हूं कि आप अच्छे से होंगे। दोस्तों आप जहां भी रहें स्वस्थ रहें, मस्त रहें और अपने काम में व्यस्त रहें और थोड़ा सा टाइम निकाल करके आप हमारे वीडियो भी देखते रहें। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको घर में सुख शांति, उन्नति, सफलता के द्वार खोलने के कुछ ऐसे इम्पोर्टेंट बातें बताने जा रहा हूं जिनको आप फॉलो करते हैं तो आपके घर में हमेशा सुख शांति बनी रहेगी, आपका स्वास्थ्य उत्तम रहेगा, आपके जीवन में तरक्की होगी और आपका जीवन हमेशा सुखमय में बीतेगा। तो दोस्तों इन बातों को हर कोई जानता है लेकिन मानता नहीं है और ना ही इनको करने का प्रयास करता है। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट बातें हैं। अगर कोई भी व्यक्ति अपने जीवन में इन बातों को धारण करते हुए अपना जीवन जीता है तो उसके जीवन में हमेशा खुशियों के सिवा और कुछ हाथ नहीं आता है। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन दबा दें जिससे कि हमारी सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंचता रहे। और इस वीडियो को आप दोस्तों के साथ शेयर भी करना जिससे कि आपके साथ साथ आपके दोस्तों का भी भला हो सके। तो चलते हैं वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों ऐसा कौन सा व्यक्ति है जो कि न चाहता हो कि हम हमेशा खुश रहें और हमारे घर में हमेशा सुख शांति रहे? हर कोई चाहता है, लेकिन उनके लिए कुछ करने के लिए बताया जाए तो बस उनसे किया नहीं जाता है। दोस्तों जीवन में सुख में रहने के लिए कुछ ऐसी बातें होती हैं जिनको अगर हम अच्छी तरह से फॉलो नहीं करते हैं तो हमारे घर में अनेक बाधाएं लग जाती हैं, सुख शांति की जगह अशांति फैल जाती है। ऐसे कई कारण बन जाते हैं कि हमारे जीवन में हमेशा परेशानी ही परेशानी रहती है। तो दोस्तों आपका टाइम बिल्कुल भी वेस्ट ना करते हुए मैं आपको वो इम्पोर्टेंट बातें बताता हूँ जो आपको और हर परिवार को अपने घर में दिन प्रतिदिन करनी चाहिए और उनके ज़रिए से अपने जीवन को खुशहाल बनाना चाहिए। जीवन को खुशहाल बनाने के लिए सबसे पहले आप प्रातःकाल ब्रह्म मुहूर्त में उठने की आदत डालें। जो व्यक्ति ब्रह्म मुहूर्त काल में उठता है और उस समय पर ईश्वर का स्मरण करता है उसके घर में हमेशा खुशहाली खुशहाली रहती है, कभी भी अशांति जैसा वातावरण नहीं बनता है। और प्रातःकाल ब्रह्म मुहूर्त में उठने से हमेशा स्वास्थ्य भी अच्छा रहता है और लंबे समय तक आप निरोग भी रह सकते हैं। और दोस्तों दूसरी बात जो है, हर व्यक्ति को अपने घर परिवार में एक तुलसी का पौधा अवश्य लगाना चाहिए। जिस व्यक्ति के घर में तुलसी का पौधा होता है उस घर में नेगेटिव एक्टिविटी नहीं आती है, हमेशा खुशहाली खुशहाली रहती है। जिस घर में तुलसी का पौधा होगा वो व्यक्ति सुबह तुलसी पर जल चढ़ाते हैं और शाम को एक देसी घी का दीपक भी अवश्य लगाना चाहिए। ऐसा करने से आपके घर में किसी भी प्रकार का नकारात्मक प्रभाव नहीं आएगा और आपके घर में हमेशा सुख शांति रहेगी और आपके घर में हमेशा खुशहाली रहेगी। और दोस्तों, तीसरी इम्पोर्टेंट जो बात है मैं आपको बता रहा हूँ, अगर आपके घर में आपका कोई दुश्मन जादू टोना करके नेगेटिविटी भेजता है तो उसके लिए आपको सप्ताह में एक बार नमक का पानी, यानी पानी में आप नमक मिला करके उससे पोंछा भी लगा सकते हैं। अगर आपका घर मकान कच्चा है तो आप एक कांच के गिलास में पानी भर लें और उसमें एक मुट्ठी नमक डाल करके अच्छी तरह से घोल के उसका पूरे घर में छिड़काव करना अत्यावश्यक है। दोस्तों, नमक का छिड़काव करने से घर में भूत प्रेत बाधा और नेगेटिविटी दूर हो जाती है। इसका प्रभाव आपके घर में नहीं पड़ेगा। जब इसका प्रभाव नहीं पड़ेगा तो आपके घर में हमेशा सुख शांति रहेगी, कभी लड़ाई झगड़ा नहीं होगा और आपके घर में हमेशा खुशहाली खुशहाली बनी रहेगी। और दोस्तों, चौथी बात जो है, जो लोग अपने घर में खाना तो सब खाते हैं, पानी भी पीते हैं, लेकिन कभी-कभी बिना खाना खाते समय भी पानी पीते हैं, क्योंकि जब प्यास लगती है तो पानी पीते हैं और पानी पी करके बर्तन को वैसे के वैसे ही वो रख देते हैं। लेकिन दोस्तों, ठीक है, अगर आप बर्तन को धो नहीं सकते तो आप पानी पीने के बाद में बर्तन को उल्टा करके ज़रूर रखें। अगर आप पानी पी करके बर्तन सीधा रख देंगे तो उसके ज़रिए से आपके घर में नेगेटिविटी आती है, यानी जाती नहीं आती है। इसलिए पानी पीने के बाद में हमेशा बर्तन को उल्टा करके रखें। और दोस्तों, हर व्यक्ति को अपने घर परिवार में डेली एक प्लेट में कपूर रख करके जलाएं और उसे पूरे घर में घुमाएं। उससे भी आपके घर में नेगेटिविटी नहीं आएगी, अगर होगी तो आपके घर से बाहर निकल जाएगी। दोस्तों, ये बहुत सारी इम्पोर्टेंट बातें हैं जो मैंने आपको बताई हैं। अगर आप अपने घर परिवार में दिन प्रतिदिन इनको फॉलो करते हैं तो आपके घर में हमेशा खुशहाली रहेगी। और आप वक्त रहते रहते व्यायाम भी करें। व्यायाम करने से आपका स्वास्थ्य हमेशा निरोग रहेगा, आपके स्वास्थ्य में कोई भी बीमारी नहीं लगेगी। जब आपके अंदर कोई बीमारी नहीं रहेगी, दोस्तों मैं आपको बता दूं, कहते हैं कि सुख और दुख क्या है। सबसे बड़ा सुख तो हमारा निरोगी काया है। अगर हमारा स्वास्थ्य सही रहेगा, इसमें कोई बीमारी नहीं लगी रहेगी, तो सबसे बड़ा सुख ये है। तो दोस्तों, आप इन बातों को फॉलो करें, ये सबसे बड़े अचूक मंत्र समझ लीजिए। अगर आप इनका अपने जीवन में प्रभाव डालते हैं, इनके तरफ आप ध्यान दे करके इन बातों को समझते हैं, तो दोस्तों आपका जीवन हमेशा सुख में रहेगा। तो आशा करता हूं कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। फिर मिलता हूँ एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।